Hi friends, welcome back to Education India. तो यहाँ भी बात करेंगे अभिनंदन वर्धमान के बारे में। अभिनंदन वर्धमान के साथ जो भी हुआ पाकिस्तान में, हम इस वीडियो में पूरा खुलासा करेंगे, पूरी रिपोर्ट बताएँगे और सच्चाई भी बताएँगे कि किस प्रकार हुआ था अभिनंदन सर के साथ पाकिस्तान में। तो यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिलेगी, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और पूरा देखें। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी मेरी गुजारिश की, यदि आप देश दुनिया की तमाम खबरें पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब और पास ही में आ रहे घंटी के निशान को जरूर दबाएगा ताकि आपको पल पल की अपडेट मिल सके अभिनंदन सर से संबंधित। और दोस्तों चलिए अब करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो अभिनंदन वर्धमान एक बार फिर से अपने वतन लौट चुके हैं भारत देश में। रिहाई हुई है पाकिस्तान से, लेकिन पाकिस्तान ने रिहा करने से पहले कुछ अभिनंदन सिंह सर के साथ कुछ ऐसे बड़े-बड़े कारनामे किए थे, उन्हें इस प्रकार से दंडित किया था। मैं इस वीडियो में आपको बताता हूँ रिपोर्ट के अनुसार। तो अभिनंदन सर के साथ जो भी हुआ वह एक तरह से कहें तो बड़ा ही दुखनीय बात है हम सबके लिए कि पाकिस्तान ने अपनी नीचता साबित की है। देखिए इस रिपोर्ट के अनुसार किस प्रकार उन्होंने अपनी नीचता साबित की है। तो अब हम बताते हैं किस प्रकार अभिनंदन के साथ व्यवहार हुआ था पाकिस्तान में। विंग कमांडर अभिनंदन के साथ पाकिस्तान में हुआ था कुछ ऐसा, मेडिकल रिपोर्ट में हो चुका है खुलासा। मेडिकल रिपोर्ट में पाकिस्तान की खुल चुकी है पोल। अभिनंदन जी के साथ अभिनंदन सर ने पाकिस्तान की खोली है पोल। देखिए सेना के अधिकारी मान रहे हैं कि अभिनंदन को ये चोट उस समय लगी जब वह पैराशूट से स्थानीय के बाद जो है स्थानीय लोगों के बीच फंस गए थे। अब दोस्तों कैसी चोट लगी, क्यों लगी और कैसे लगी, ये देखिए। तो अभिनंदन सर के जो है एक तरह से कहें तो रीढ़ की हड्डी में चोट लगी है। बताया जाए तो मेडिकल रिपोर्ट में भी ये सही तरह से खुलासा नहीं हो पाया था कि कैसे चोट लगी, लेकिन जो अभिनंदन सर के सेना के अधिकारी थे उन्होंने यह कहा कि पैराशूट से जब उतर रहे थे तो ये चोट लगी थी। लेकिन दोस्तों ये सच नहीं है। सच यह है कि पाकिस्तान में जब उनके साथ व्यवहार हुआ था, दंडित किया गया था, तब ये चोट रीढ़ की हड्डी की टूटने की चोट लगी थी। अब दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि कुछ दिन और होने जा रही है मेडिकल रिपोर्ट की जांच, फिर पता चल जाएगा किस प्रकार हुआ था उनके साथ व्यवहार। पाकिस्तान पर मारपीट के आरोप लग चुके हैं। तो मेडिकल रिपोर्ट में यह भी एक बहुत ही बड़ा खुलासा हुआ है, पाकिस्तान में मारपीट के आरोप लगे। पहले ये बताया जा रहा था कि पाकिस्तान में कोई मारपीट नहीं हुई, सिर्फ और सिर्फ उन्हें मानसिक प्रताड़ना झेलनी पड़ी है। लेकिन दोस्तों अब ये बात आई है कि मानसिक प्रताड़ना के साथ उनके साथ मारपीट यानी शारीरिक भी हुई थी मारपीट। अब दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि ट्वेंटी वन के क्रैश होने के बाद पीओके में पकड़े गए भारतीय पायलट अभिनंदन वर्धमान के साथ पाकिस्तान में मारपीट हुई थी। इस बात का खुलासा विंग कमांडर अभिनंदन के मेडिकल रिपोर्ट से हो चुका है। न्यूज एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली के सेना अस्पताल की मेडिकल रिपोर्ट में अभिनंदन की पसलियों में चोट होने की पुष्टि हो चुकी है। इसके साथ साथ उनकी रीढ़ की हड्डी में भी चोट आई है। बात सामने आ चुकी है कि रीढ़ की हड्डी की चोट उन्हें स्वयं पाकिस्तान में मारपीट के कारण आई थी, लेकिन सेना के अधिकारी ने कहा है कि ये रीढ़ की हड्डी टूटने की चोट जो है ये पैराशूट से उतरने के समय हुई थी।
न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक जो है अधिकारी मान रहे हैं कि अभिनंदन को यह चोट उस समय लगी जब वह पैराशूट से उतरने के बाद स्थानीय लोगों के बीच में फंस गए थे। बता दें कि इस स्थान दौरान स्थानीय लोगों ने अभिनंदन के साथ मारपीट भी की थी। सूत्रों के अनुसार अभिनंदन की मेडिकल जांच अगले कुछ दिनों और चलेगी और विंग कमांडर की इतनी मेडिकल जांच इसलिए कराई जा रही है ताकि यह भी पता लगाया जा सके कि पाकिस्तान ने कहीं जासूस के उद्देश्य से उनके शरीर में कोई यंत्र या किसी तरह की चिप वगैरह तो नहीं लगाई, यानी कोई चीज़ तो नहीं लगी है, पाकिस्तान ने लगाई नहीं है पाकिस्तान ने अभिनंदन के सर में शरीर में। तो यहाँ पर यही बात का खुलासा होने जा रहा है। और दोस्तों हम आपको बता दें तो अभिनंदन सर जिस कदर भारत लौटे हैं तो इससे उन्हें एक महान जो है सम्मान दिया जा रहा। अब उन्हें महावीर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, जो कि एक बड़ा दर्जा है जो अभिनंदन सर को मिलने जा रहा है। तो ये रिपोर्ट थी Exclusive मैंने बताई है अभिनंदन सर की। इसके अलावा हम आपको बता दें तो रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने विंग कमांडर अभिनंदन से भी बीते शनिवार दोपहर को मुलाकात की थी। इस दौरान रक्षा मंत्री ने कहा था कि समूचे राष्ट्र को उनके एहसास एवं दृढ़ता पर गर्व है। रक्षा मंत्री के साथ इस दौरान वायुसेना के वरिष्ठ अधिकारी भी उनके साथ मौजूद थे और सूत्रों के अनुसार भारतीय वायुसेना के एक मेडिकल संस्थान में हुई मुलाकात के दौरान अभिनंदन को पाकिस्तान की गिरफ्त में करीब 60 घंटे के बाद में रिटायर्ड किया गया, यानी कि उन्हें से छोड़ा गया था और रक्षा मंत्री ने इसके बारे में विस्तार से जानकारी भी ली थी। ध्यान हो कि अभिनंदन शुक्रवार देर शाम अटारी वाघा बॉर्डर से सीमा होते हुए भारत पहुंचे और इसके करीब ढाई घंटे बाद में रात करीब पौने बारह बजे वायुसेना के एक विमान से नई दिल्ली पहुंचे। उनके भारतीय सीमा में प्रवेश करने पर यह पाया गया कि उनकी दाईं आंख के पास सूजन भी है। ये बात जब भारतीय पाक सेना यानी कि पाक सेना ने जब अपने वीडियो जारी किए थे तो उसमें भी ये बात सामने आ रही थी। एक बात हम बता दें आपको कि पाकिस्तान ने जब पहला वीडियो जारी किया था मारपीट का, तो उस समय पाकिस्तान बहुत ज़्यादा घबरा गया था। इसके बाद में तुरंत बाद में पाकिस्तान को एक दूसरा वीडियो जारी करना पड़ा जिसमें कुछ सवाल पूछे गए थे पाकिस्तान के सेना द्वारा भारतीय कमांडर से। ये इसी कारण पूछा गया था कि भारत को पता लग जाए कि विंग कमांडर हमारे पास सुरक्षित है, इसी कारण उन्होंने ये कुछ सवाल जवाब के जो है वीडियो बना के भेजा था। तो ये पाकिस्तान घबराए हुए स्थिति में एक दूसरा वीडियो भी उन्हें जारी करना पड़ा था। अब दोस्तों ये थी सारी जानकारी किस प्रकार रिपोर्ट में खुलासा हुआ है बड़ा कि अभिनंदन जी सर को एक मानसिक शारीरिक भी नुकसान हुआ है, रीढ़ की हड्डी भी क्रैक आया है, रीढ़ की हड्डी टूटी है। अब कुछ और जानकारी हो रही है, पाकिस्तान ने क्या लगाई है चिप, पाकिस्तान ने कोई यंत्र लगाया है भारतीय विंग कमांडर के शरीर में या फिर नहीं, यह जांच अभी कुछ और दिन चलेगी, पता चलेगा कि क्या जासूसी कर रहा है पाकिस्तान या फिर नहीं, क्या पाकिस्तान के मंसूबे अब भी है जिंदा या फिर नहीं, और क्या मसूद अजहर भी अब भी है जिंदा या फिर नहीं। यह सारी रिपोर्ट जल्द ही होगी आपके सामने, Exclusive होगी आपके सामने। इसलिए ये सारी जानकारी आप यहाँ पर देख लोगे, यहाँ पर इसी चैनल पर आप देखोगे। इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दबाइएगा पास ही में आ रहे घंटी के निशान को। चलिए अब इस वीडियो को करते हैं खत्म। और दोस्तों मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को आप एक हिंदुस्तानी होने के नाते कर दीजिए लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ताकि यह जानकारी सब तक पहुंचे किस प्रकार हुआ अभिनंदन के साथ व्यवहार पाकिस्तान में। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।